भाजपा युवा मोर्चा के मंडल अध्यक्ष द्वारा युवक की गोली मार कर की गई हत्या मामले ने अब तूल पकड़ लिया है नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंगार नेम रतक के घर पहुँचकर पीडित परिवार से मुलाकात की इस दोरान उन्होंने परीजनों को एक ल प्रतिपक्ष उमंग सिंगार ने पीडित परिवार से मुलाकात के बाद भाजपा सरकार पर हमला बोला उन्होंने भाजपा पर प्रशाशन के माध्यम से गुंडागर्दी करने का आरोप लगाया उमंग सिंगार ने कहा कि इस्थानिय पुलिस और प्रशाशन के अधिकारी सत्तारून पार्टी के दवाब में कारे कर रहे हैं मामले में आरोपी के साथ जो लोग थे उनकी पहचान नहीं कराई गई उन्हें बचाय जा रहा है पोस्पार्चम के दौरान परीजनों को साथ नहीं रखा गया इस्थानिय नेताओं के दवाब में पूरे मामले में लीपा पोती की जा रही है मतक परिवार के उनके परिवार के फिता ने उनके बताया मतक के फिता ने तो यह एक पूरा शडियन्थ है बीजेपी का और अपने लोगों बचाने का अब देख रहे हैं देख अलियो